मैं पूछना चाहती हूँ कि जो इवेंट पे पैसे खर्च कर रहे हैं आदरणीय माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री तथा कथित हमारे देश की जिसको कहा जाता है, उनके खर्च किए गए पैसे उनके ससुराल से आ रहे हैं कि उनके मायके से या कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ से? उसका जवाब जनता चाहिए। ये लोग माफ़ी वीर मात्र हैं, जब ये हारने लगते हैं तो माफ़ी मांग लेते हैं। गृह मंत्री माने उन्हें कि उन्हें हम भाजपा का नेता माने। अपने आप को बचाने के लिए लोग भाजपा में जाते हैं। आज जब इन लोगों की होगी तो एंकर कहेगा कि सबूत क्या है, लेकिन अगर वो विपक्षियों पे कोई बात होगी तो सबूत की जरूरत नहीं है, वो आरोप भी तय करेंगे, वो उन्हें सजा भी दे देंगे, उन्हें बता देंगे कि इससे भ्रष्ट कोई इंसान नहीं हो सकता है। बात वो भी कह रही है कि मन की बात सुन लो हमारे, क्योंकि अभी तक आपने मन की बात की है। जिस समाज में लोग बच्चियों को ही दोष देते हैं उस समाज की बच्चियां उठ के बात कह रही हैं और वो कह रही हैं नहीं ऐसा हुआ है, उसके बाद एफ I R दर्ज न किया जाए तो किस पे प्रश्न है ये? ये प्रश्न हमारी व्यवस्था पे है।
नमस्ते, आप सभी का स्वागत है। मैं आपके साथ आनंद, आप देख रहे हैं TNX News. इस समय मैं Congress मुख्यालय मौजूद हूं। मामला है कि दिल्ली में जंतर मंतर पर देश के नामी पहलवान, महिला पहलवान हो या पुरुष पहलवान, दिल्ली में जंतर मंतर बीजेपी सांसद बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ, जो कैसरगंज से बीजेपी के सांसद हैं, उनके खिलाफ बैठी हैं। इस देश के प्रधानमंत्री लगातार अपने मन की बात करते हैं, लेकिन उनके मन की बात कौन करेगा? तमाम जो विपक्ष के नेता हैं, विपक्षी पार्टियां उस लगातार सवाल खड़े कर रही हैं कि कब वो दिन आएगा जब पीएम खुद जा कर के या उनको बुला करके अपने आवाज़ पर उनसे बातचीत करेंगे और जो इतने लंबे से समय से मामला चला रहा है उस पर कब सुनवाई होगी। मेरे साथ बातचीत करने के लिए सुधा मिश्रा जी मौजूद हैं, जो Congress की प्रवक्ता है स्टेट की। मैम, स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद आनंद जी।
इस देश में लगातार बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ या बेटियों के सम्मान की बात, महिलाओं के अधिकार की बात लगातार बीजेपी करती रहती है, लेकिन उसी दिल्ली में जंतर मंतर पर, संसद भवन से कुछ दूरी पर, पीएम आवास से कुछ दूरी पर बेटियां बैठ के पिछले पाँच छः दिनों में रात गुजार रही हैं, कोई सुध लेने नहीं आ रहा है।
जी आनंद जी, कितनी हास्यास्पद स्थिति है कि जिस प्रधानमंत्री ने उन बेटियों से कहा था कि आप तो मेरे घर की हो, जब वो पदक जीत के आए थे और चाय पे बुलाया था उन्होंने अपने घर पे, वहाँ पे उन्होंने बहुत प्यार से हंसते हुए कहा था कि अरे तुम तो मेरे घर की हो। तो जब प्रधानमंत्री के घर की बेटियाँ इस तरह जंतर मंतर पे आके पाँच दिन से बैठी हैं और क्या बोल रही हैं कि प्रधानमंत्री जी कम से कम हमारे मन की बात भी समझ लीजिए। कितनी बड़ी विडंबना है इस देश की कि जब बेटियां पदक लेके आती हैं, जब जीत के आती हैं, तो प्रधानमंत्री को फोटो खिंचाने के लिए उनका साथ बहुत अच्छा लगता है। जिस देश में हम स्त्री के सम्मान के लिए सर्वोपरि उसको मानते थे और उसकी रक्षा के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते थे, उसी देश के सभी सबसे बड़े पद पे बैठा हुआ व्यक्ति सुध लेने को तैयार नहीं है। कर्नाटक में आपको पता होगा यात्राएं छः छः लग चुकी हैं, प्रचार के लिए छः बार, सात बार, आठ बार रैलियां होंगी। और आपने एक चीज़ और देखा होगा, हास्यास्पद स्थिति तो ऐसी पैदा हो रही है संवैधानिक पद पे बैठे हुए उस व्यक्ति के द्वारा जो हमारे प्रधानमंत्री हैं, क्योंकि जब सरकार किसी की होती है तो किसी पार्टी विशेष की नहीं होती है, वो देश की सरकार होती है। लेकिन उसके बाद आजकल हमें ये जानना पड़ता है कि भाजपा की सरकार है। कभी भी ये नहीं होता है हमें लगे कि ये पूरे देश के लोगों की सरकार है। वो जिस तरह से लोगों को जिस देश में गृह मंत्री जाके कर्नाटक में क्या बोले थे कि अगर कर, Congress की सरकार आ गई तो क्या होगा? अब सोचिए, क्योंकि एक गृह मंत्री अगर ये बात कहता है कि देश में दंगा हो सकता है अगर मेरी पार्टी नहीं आई, तो आप धमकी दे रहे हैं? गृह मंत्री माने उन्हें कि उन्हें हम भाजपा का नेता माने? आप लोगों को डरा रहे हैं? क्या चुनाव आयोग को इसका संज्ञान ले लेना चाहिए? आपने कहा बेटियों की बात, जब प्रधानमंत्री सदन के अंदर किसी के हंसने को रामायण सीरियल के उस जो विलेन पात्र है, जिसको हम स्त्रियों से तुलना नहीं कर सकते, वो तुलना कर देते हैं। और तुलना सिर्फ करते नहीं हैं, उस तुलना के बाद लोग जो हंसते हैं, जो ठहाके लगते हैं, वो दिखाता है कि उनके मन में स्त्रियों के प्रति कितना सम्मान है। कह देना, मैं आपसे कह दूं कि मैं सबका बहुत सम्मान करती हूँ, लेकिन व्यवहार में वो चीज़ ना हो तो क्या कहेंगे उसको आप? और
अच्छा, सवाल ये है कि ऐसा क्या है कि कैसरगंज के भाजपा सांसद में कि बीजेपी न उनके खिलाफ जा रही है, न उनको लेकर के कोई नेता उनके खिलाफ सड़क पर आ रहा है। देश के पीएम जो कहते हैं कि जीरो टॉलरेंस है, भ्रष्टाचार जीरो है, तमाम ऐसे बड़े बड़े दावे होते हैं, तो ऐसा क्या है उनमें कि जो बीजेपी उनके अगेंस्ट जा नहीं पा रही है? हालांकि मामला भी सुप्रीम कोर्ट में है।
नहीं नहीं, जीरो टॉलरेंस तो है। किसके लिए आप जानते हैं? जनता के लिए कि तुम कुछ भी करोगे हम देखेंगे, लेकिन अगर हमारे साथ के लोग, क्योंकि वॉशिंग मशीन तो उनके पास है, आप जानते ही हैं, उनके पास जाने के बाद लोग कैसे मुक्त हो जाते हैं भ्रष्टाचार से, मुझे आज तक समझ में नहीं आया। अब यहाँ पे तो आप ऐसे बहुत से आपको मिल जाएंगे जो इस डर से उनको ज्वाइन कर लेते हैं कि कहीं ईडी और बाकी लोगों की छापे हम पे ना पड़ जाएं। अपने आप को बचाने के लिए लोग भाजपा में जाते हैं। तो सोचिए, जिस प्रधानमंत्री या जिस देश के संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग इस बात को दिखा दे, लोगों में एक, एक ये संदेश दे दें कि आप मेरे साइड में हो, तब तो आप एकदम चंगे हो, कुछ कमी आप में है ही नहीं। लेकिन अगर आप हमारे सामने से प्रश्न कर रहे हो तो आपसे बुरा कोई नहीं है। और अगर आरोपित कोई व्यक्ति पे आरोप लगाए, जानते हैं अपने देश में जब बहुत पहले की बात, जब Congress की सरकार थी, एक आरोप लगने के बाद तुरंत एसआईटी बैठती थी, तुरंत उस पर जांच होती थी और लोग नैतिकता के कारण अपना त्यागपत्र देते थे जब तक कि वो आरोप मुक्त न हो जाए। इस देश में जो संवैधानिक पदों पर बैठे हुए लोग थे उन्होंने ये संदेश दिया। लेकिन आज क्या हो रहा है, जो अब मतलब न्यूज़ चैनल भी आपने देखा होगा, मैं हमेशा सबको नहीं कहती हूँ, न्यूज़ चैनल वाले आपसे मांग रहे हैं कि सबूत क्या है, सबूत अब चाहिए, क्योंकि प्रधानमंत्री पे लग रही बात। अब बात हो रही है कुलभूषण सिंह की, अगर बात इन लोगों, ब्रजभूषण सिंह की, सॉरी, अब बात जब इन लोगों की होगी तो एंकर कहेगा कि सबूत क्या है। लेकिन अगर वो विपक्षियों पे कोई बात होगी तो सबूत की जरूरत नहीं है, वो आरोप भी तय करेंगे, वो उन्हें सजा भी दे देंगे, उन्हें बता देंगे कि इससे भ्रष्ट कोई इंसान नहीं हो सकता है। तो आखिर ताकत कौन दे रहा है उनको ये बात, सब बात करने की?
अच्छा, अब मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही है। मैं बता दूं आपको कि जो खाप पंचायतें हैं, हरियाणा की खाप पंचायतें हैं, जाट समाज की वो बेटियां आती हैं। हालांकि पहलवान पूरे देश का होता है, किसी जाति बिरादरी का नहीं होता है, लेकिन जो जाट समाज में खाप पंचायतें चलती हैं हरियाणा में, पश्चिमी यूपी में, वो खाप पंचायतें अब मीटिंग कर रही हैं और अब इकट्ठा हो रही है, पहलवानी के साथ आ रही हैं। मैं बता दूं कि 24 में तो चुनाव है लोकसभा का, 24 के लास्ट में हरियाणा में विधानसभा का चुनाव है। कितनी मुश्किलें बढ़ जाएंगी भाजपा के लिए?
देखिए, भाजपा की मुश्किलें हो ना हो, क्योंकि देश के लोगों की मुश्किलें हैं। आज जो आपने किसानों के आंदोलन को चलते और ख़त्म होते आपने देखा था, तो क्या जब प्रधानमंत्री ने उन कानूनों को ले आए थे, तब जब किसान गए थे तो उन्हें क्या कहा गया? और उसी के बाद प्रधानमंत्री आके क्या कहते हैं कि मैं माफ़ी चाहता हूँ। इसका मतलब ये लोग माफ़ी वीर मात्र हैं, जब ये हारने लगते हैं तो माफ़ी मांग लेते हैं। तो मैं चाहती हूँ कि Congress होने के नाते नहीं, इस नाते भारतीय होने के नाते आपका ये फर्ज बनता है कि आप प्रश्न खड़ा करो, प्रश्न खड़ा करो और उसके उत्तर लेने की पूरी पूरी आपके अंदर ताकत होनी चाहिए कि मेरे किए गए प्रश्न का उत्तर दे सरकार।
प्रश्न Rahul Gandhi जी ने खड़ा किया था, सदस्यता चली गई, अब तो सांसद भी नहीं रहे हैं वो तो।
उससे क्या फ़र्क पड़ता है? क्या जुबान बंद कर देंगे क्या? अपने संविधान में आप जानते हैं कि हम संविधान क्यों बना था? लोकतंत्र तक पहुंचने की बात की जा रही थी। हम प्रयास कर रहे थे कि हम लोकतंत्र तक पहुंचें, उसमें अभिव्यक्ति की आज़ादी थी, जिसमें सदाचार और शुचिता दो शब्दों का प्रयोग किया गया था। इस भाजपा सरकार ने इन दोनों शब्दों को जिस तरह विनष्ट किया है, नष्ट किया है ना, ये सिर्फ इस देश को शर्मसार करने वाली बात है। और हम जानते हैं कि जिस दिन हर भारतीय व्यक्ति ये प्रश्न खड़ा कर देगा, एक प्रश्न खड़ा करने वाला हार सकता है। और जब आप Rahul Gandhi के घर वालों से बोलते थे आप कि ये पैसे क्या मामा के घर से लाए हो, मैं पूछना चाहती हूँ कि जो इवेंट पे पैसे खर्च कर रहे हैं आदरणीय माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री तथा कथित हमारे देश की जिसको कहा जाता है, उनके खर्च किए गए पैसे उनके ससुराल से आ रहे हैं कि उनके मायके से या कहाँ से आ रहे हैं, कहाँ से? उसका जवाब जनता चाहिए। क्योंकि तुम अगर Congress के लोगों पे प्रश्न खड़ा कर सकते हो कि पैसा कहाँ से आ रहा है, अब जनता का पैसा है, सबको मालूम है, तो जनता के पैसों को इस तरह खराब करने वाले लोग जब इवेंट पे काम करते हैं और जब बेटियां जंतर मंतर बैठ के प्रश्न पूछती हैं, रोती हैं, और ये सिर्फ मन की बात, वो भी कह रही हैं कि मन की बात सुन लो हमारे, क्योंकि अभी तक आपने मन की बात की है, जिसके पास कोई काम ही नहीं है। आपने कभी देखा है आनंद जी कि इस देश में प्रधानमंत्री जी ने किसी मंच पे कहा हो कि मैंने ये काम किया है, मुझे वोट दे दो? वो कहते हैं पुलवामा के शहीदों के नाम पे वोट दे दीजिए, वो कहते हैं धर्म के नाम पे वोट दे दीजिए, वो कहते हैं कि मैंने ये काम करने का सोचा है, मुझे वोट दे दीजिए। वो सोचते बहुत हैं और उनकी मन की बातें उन्हीं को कैसे बताती हैं कि कितने झूठे, कितना झूठ बोलते हैं वो। इस बात पे मैं उदाहरण दूंगी, अभी कुछ दिन पहले उन्होंने अधिकारियों को संबोधित किया था और इतनी बड़ी बड़ी बातें, मतलब मैं तो शौक रह गई कि ये प्रधानमंत्री जी कह किसके बारे में रहे हैं, कहीं अपनी बात तो नहीं कर रहे हैं। वो कह रहे थे आप लोगों को ध्यान रखना है कि जनता के पैसों को कैसे कोई और खर्च न कर दे, अपने भाजपा अपनी पार्टी के ऊपर खर्च न कर दे। मतलब बात अफसर न समझ पाए, न वहाँ पे बोलने वाला व्यक्ति समझ पा रहा था, वो अपनी बात कर रहा था। फिर उनको रात में याद आया होगा, जब वो सोते तो है नहीं, तब उन्हें याद आया होगा कि कहीं मैंने अपनी बात तो नहीं कर दी, क्योंकि अगले दिन कर्नाटक के सारे चुनाव की रैलियों के आपने उन्होंने कर दिए। वो पैसे कहाँ से आ रहे हैं? इस देश में जब पंचायतें स्कूल बनाई गई थी, आप सब लोग किसी भी गाँव में जाइए, आपको पुरानी इमारतें मिल जाएंगी किसकी? स्कूलों की, पंचायत भवन की। मेरे गांव में उन्नीस सौ इक्यासी की बना हुआ पंचायत भवन है, मेरे गांव में स्कूल बना है उन्नीस सौ का, मेरे गांव में बने हुए जो स्कूल हैं, जो बिजली के खंभे हैं, मेरे जन्म के पहले लगे हुए थे। जो सरकारें बातें करती है ना, जबकि जो मेरा गांव है आजमगढ़, मतलब जो इलाका आप देखते हो अंबेडकर नगर, जो जिनको ये लोग पिछड़ा कहते हैं, वहाँ पे चीज़ें पहले पहुँच चुकी थी। मेरे घर में उच्च शिक्षा प्राप्त करने वाले लोग मेरे तीन पीढ़ी पहले थे। ये लोग जो बातें करते हैं ना, अब फाइव स्टार ऑफिस बन रहे हैं, आपको किसी भी शहर में Congress के ऑफिस नहीं मिलेंगे, क्योंकि हमें ज़रूरत नहीं थी ना कि हम फाइव स्टार ऑफिस बनाएं। हमें ज़रूरत थी इस देश के विकास में शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार चाहिए, हम उसका काम कर रहे थे। आप उठाइए लिस्ट, देखिए आनंद जी कि सरकारी नौकरी देने वाली सबसे बड़ी पार्टी कौन थी, किसने नौकरियों को दिया, नौकरी बनाया और नौकरी दिया। दिक्कत इस बात की है ना कि नीति आयोग का नाम बता, योजना आयोग को नीति आयोग करने का मतलब उन्हें लगा कि यही बस एक नीति का काम है, <laughs> उन्हें ये मालूम ही नहीं है कि नीति आयोग करता क्या है।
अच्छा, सवाल ये है कि Congress पार्टी उन बेटियों के साथ, उन पहलवानों के साथ कैसे खड़ी है? आखिरी सवाल।
देखिए, मैंने कहा ना कि जब तक ये सरकार किसी प्रश्न का उत्तर नहीं देगी, और वो बेटियां, वो बेटियां ऐसी हैं जिन्होंने इस देश का मस्तक गर्व से ऊपर किया है। आप जानते हो कि जिस पहलवानी को करके जब उन्हें समाज का कितना विरोध सहा, उसके बाद वो विदेशों में गई। देश जब भी कोई खिलाड़ी जीतता है विश्व में किसी भी जगह, तो बजता क्या है? राष्ट्रगान, है ना, झंडा ऊपर होता है, उन खिलाड़ियों के नाम नहीं होते हैं। उसके बावजूद सोचिए, विश्व में जो आप विश्व गुरु बनने की बात करते हैं, अगर मीडिया दिखा रहा होगा कहीं पे तो किसका मस्तक नीचे हो रहा है? भारतीय इंडियन की बात हो रही होगी कि इंडिया में ऐसा हो रहा है। वहाँ पे प्रधानमंत्री या उन बच्चियों के नाम नहीं लिए जा रहे होंगे, वहाँ पे कहा जा रहा होगा कि वो खिलाड़ी हैं जो भारत को रिप्रेजेंट करते थे, जिन्होंने पदक जीता था, उनकी बात सुनने वाला कोई नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं भारतीय, भारतीय लोगों का मस्तक नीचा कर रहे हैं। तो ये प्रश्न उठता है कि जिस, जिस मोदी जी को, जिन प्रधानमंत्री जी को हमारी अस्मिता का ख्याल नहीं है, हमारे सम्मान का ख्याल नहीं है, तो क्या उनसे हम प्रश्न नहीं पूछेंगे? क्या उनसे जवाब नहीं लेंगे? और मैं जब तक उन बच्चियों, आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने वाला है, उम्मीद पे रहती हूँ।
उम्मीद है कि एफ I R दर्ज होगी इनके खिलाफ।
बिल्कुल, मैं चाहती हूँ। मेरा तो कहना है कि अगर किसी भी, चाहे वो लड़का हो, चाहे लड़की हो, चाहे कोई भी हो, अगर किसी ने आरोप लगाया कि उस पर यौन उत्पीड़न किया गया है, पहला इस देश में या किसी भी व्यक्ति का, व्यक्ति होने के नाते ये पहला फर्ज बनता है कि उसकी जांच की जाए, उस पर आरोप लगाया जाए, एफआईआर किया जाए। पहली इन्फॉर्मेशन तो करना ही चाहिए, क्योंकि ये ऐसा, ऐसा आरोप है जिसमें लोग कहने की भी हिम्मत नहीं कर पाते हैं। अगर वो बच्चियां कह रही हैं तो क्या अपनी बेइज्जती खुद करने आएंगी क्या? क्योंकि अपना समाज कैसा सबको पता है कि भारतीय व्यक्ति, भारतीय समाज में अगर बच्चियां कहती हैं कि हमारे साथ ऐसा कुछ हुआ है, तो लोग कहते हैं बच्चियाँ गलत होंगी। जिस समाज में लोग बच्चियों को ही दोष देते हैं, उस समाज की बच्चियां उठ के बात कह रही हैं और वो कह रही हैं नहीं ऐसा हुआ है, उसके बाद एफआईआर दर्ज न किया जाए, तो किस पे प्रश्न है ये? ये प्रश्न हमारी व्यवस्था पे है।
चलिए, मेरे साथ सुधा मिश्रा जी मौजूद हैं, इनसे बातचीत हुई और आज सुप्रीम कोर्ट का फैसला आने वाला है। आखिर क्या है सांसद, कैसरगंज के सांसद में कि उनको जो खिलाफ उनके एफआईआर की बातचीत की जा रही है अभी तक दर्ज नहीं हुई है। फिलहाल देखने वाला विषय होगा, आप क्या सोचते हैं कि एफआईआर कब दर्ज होगी, क्या मामला है, क्या सच्चाई जो सामने है वो बाहर आएगी नहीं आएगी। हालांकि पहलवान जो है, महिला पहलवान या पुरुष पहलवान जो भी हैं, लगातार बैठे हुए खाप पंचायतें उनके समर्थन में आई हैं। आप क्या सोचते हैं अपनी कमेंट सेक्शन में राय देना मत भूलिएगा। फिलहाल के लिए नमस्कार।